आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज ये वीडियो अपडेट में लेकर आया हूँ वेस्ट बंगाल बोर्ड के क्लास ट्वेल्व के सभी स्टूडेंट के लिए। क्लास ट्वेल्व का एग्ज़ाम जो है वो आप सभी का 16 तारीख को इंग्लिश का होना है। तो देखिए, क्लास ट्वेल्व के सभी स्टूडेंट के लिए सबसे पहले मैं इन्फॉर्मेशन यही देना चाहूँगा कि जैसा हिंदी में आपने देखा कि पेपर 2022 का रिपीट हुआ है, नशा कहानी बोलिए या हिंदी साहित्य का इतिहास बोलिए, आपका ये रिपीट किया गया है टोटली। क्वेश्चन का पैटर्न को बदल दिया गया, क्योंकि नशा कहानी से लॉन्ग भी पूछा, उसका लाइनिंग भी पूछा। साथ ही साथ कभी 2015 से क्वेश्चन सजेशंस में है आपके, आप खुद जाकर देखिए कि किसी भी साल हिंदी साहित्य में टिप्पणी नहीं पूछा, लेकिन इस साल टिप्पणी पूछा गया। तो देखिए, क्वेश्चन का पैटर्न किसी भी तरीके से बदल सकता है। आप सभी से मैं इतना ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप सभी को इतना ही सलाह देना चाहूँगा कि आपने अभी तक जहाँ तक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़े हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है, लेकिन प्रीवियस ईयर का कोई क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, क्योंकि हिंदी के पेपर में किसी ने ये उम्मीद नहीं जताई थी कि ये सारे क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इस बार एग्जामिनर ने रिपीट कर दिया है। इसीलिए जितना भी क्वेश्चंस 2022 में होगा ज़रूर उसे भी एक बार दो बार देख के जाइएगा आप सभी, ठीक है। तो आप सभी के लिए चैनल पे मैं वो सभी क्वेश्चन का डिस्कशन कर दूंगा। पहले से कई सारे वीडियो अपलोड हैं, ऑनलाइन क्लासेस मैंने कराई हुई हैं, सारे क्लासेस को जाके एक एक करके समझ लीजिए। इंग्लिश का चार कविता, चार कहानी, एक नाटक, टोटल नौ लेसन के सारे के लॉन्ग क्लासेस उपलब्ध हैं, लाइव क्लासेस। आप सभी को अगर देखना होगा, अगर ज़्यादा ज़्यादा समय का वो लाइव क्लासेस है, अगर मान लीजिए अभी टाइम है, कल है, आज है, तो इसे देखिए, नहीं देख सक रहे हैं तो वहाँ पे one point two five, one point five यानी स्पीड को बढ़ा लीजिए, ठीक है। यूट्यूब में जाकर स्पीड को बढ़ाइए, लेकिन क्लासेस को सुन लीजिए, समझ लीजिए, ताकि आपका हेल्प हो पाएगा। लेकिन प्रीवियस ईयर ज़रूर देखिएगा, ठीक है। अब चलिए मेन टॉपिक पे आता हूँ, क्योंकि इतना समझाना ज़रूरी है, मेरा काम है समझाना, आप लोगों को मैं समझा देता हूँ, क्योंकि मैंने भी ये उम्मीद नहीं की थी हिंदी को लेकर, लेकिन हिंदी में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो इंग्लिश में सभी को संभल जाइए, क्योंकि ऐसे ही इंग्लिश हार्ड है। क्लास ट्वेल्व में सभी स्टूडेंट को इंग्लिश में ही डर लगता है, तो इसीलिए सभी स्टूडेंट इंग्लिश में पहले से प्रिपेयर हो जाइए। तो आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्व में जो चार प्रोज, चार पोएट्री, एक प्ले, ये जो पांचों लेसन है, पांचों लेसन का नाम, राइटर का नाम, स्पेलिंग अच्छा से याद कीजिए आप लोग, क्योंकि यहाँ पर पहला प्रोज है the ice habit. The ice habit को रस्किन बॉन्ड ने लिखा है, रस्किन बॉन्ड ने। स्ट्रॉन्ग रूट्स, स्ट्रॉन्ग रूट को लिखा है ए पी जे अब्दुल कलाम ने, ए पी जे अब्दुल कलाम ने। और एक्सट्रैक्ट का मतलब लिया जाना, स्ट्रॉन्ग रूट लेसन जो है विंग्स ऑफ फायर से लिया गया है, जो ए पी जे अब्दुल कलाम का ऑटोबायोग्राफी है।
अगला है thank you ma'am, thank you ma'am Langston Hughes के द्वारा, thank you ma'am Langston Hughes के द्वारा लिखा गया है। Three question Leo Tolstoy, three question Leo Tolstoy के द्वारा लिखा गया है। पोइट्री में बात करें, चार पोइट्री, चार कविता है। पहला on killing a tree G B Patel के द्वारा लिखा गया है, G B Patel. Asleep in the valley Arthur Rimbaud, asleep in the valley Arthur Rimbaud के द्वारा लिखा गया है। Shall I compare thee, shall I compare thee to a summer day जो लेसन है वो विलियम शेक्सपियर जी के द्वारा लिखा गया है। इसे सोनेट नंबर 18 के नाम से जानते हैं। The poetry of the earth John Keats, the poetry of the earth John Keats के द्वारा लिखा गया है। और आपका एक प्ले है, यानी आपके सिलेबस में एक नाटक है जो कि एंटन चेकोव के द्वारा लिखा गया है, एंटन चेकोव। तो इस प्रपोजल में जो कैरेक्टर है लोमोव, नटालिया, चुबुकोव। तो चुबुकोव जो है नतालिया के फादर हैं, उनका एज सत्तर साल है। नतालिया जो उनकी बेटी है ट्वेंटी फाइव, मिड ट्वेंटीज उसका एज है। और जो लोमोव है जो कि चुबुकोव का पड़ोसी होता है, उसका एज थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड है, यानी मिड थर्टीज़ है। और लोमोव और चुबुकोव दोनों लैंड ओनर्स हैं और दोनों नेबर्स हैं, पड़ोसी हैं। ठीक इसी तरह के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन आपको इस लेसन के चैनल पे मिल जाएंगे, लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन मिल जाएंगे, सभी को जाकर देख लीजिएगा। कल भी कई सारे महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड किए जाएंगे, तो चैनल पर विजिट कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और उसे जाकर देख लीजिए। और आप सभी एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे अंक लाइए और प्रीवियस ईयर हर सब्जेक्ट में ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि 2022 वाला नहीं आएगा, क्योंकि इस साल Board Exam में भी देखा गया और आज हिंदी के पेपर में हंड्रेड परसेंट श्योर हो गया। ठीक है, तो आप सभी लापरवाही ना करें और इसे देख कर जाएं। वीडियो को देखने के लिए, चैनल पर लास्ट तक जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।